3.0 को बनाने का आइडिया शंकर को कहां से आया, 3.0 की कहानी क्या होगी और दुनिया के ऐसे पाँच खूबसूरत रोबोट कौन से हैं जिनको देखकर आपको प्यार हो जाएगा नमस्कार दोस्तों मैं गरिमा सिंग और आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे चैनल बॉलिग्राद स्टूडियोज की एक और नई वीडियो पे दोस्तों फिल्म इंडस्ट्री के मोस्ट स्टाइलिश एक्टर और साउथ के भगवान कहे जाने वाले सूपरस्टार रश्नी कांथ जो जिस भी सीन को करते हैं इस अंदाज के साथ करते हैं कि वो एक मिसाल बन जाता है उनका चाहिक गंचा उचानने का स्टाइल हो या चश्मा पहनने का स्टाइल हो उनकी चाल ढाल सभी कुछ कल्ट बना हुआ है और जब से उनकी रोबोट 2.0 रिलीस हुई है तब से तो उन्होंने बॉलिवुड में तहल का मचा दिया है और उनके फैन्स को बेसबरी से इंतजार है उनकी मच अवेटिड फिल्म 3.0 का लेकिन 3.0 का आइडिया शंकर को कहां से आया दरसल 2.0 की शूटिंग के दोरान जब फिल्म का क्लाइमिक शूट किया जा रहा था जैसा कि हमने फिल्म की एंडिंग में भी देखा कि एक माइक्रो रोबोट को दिखाया गया है जो एक सफेद कबूतर पर बैठा है वही आगे चल कर रजनीकान की मदद करेगा और इसी कहानी को आगे बढ़ाते हुए फिल्म की स्क्रिप लिखी जा रही है लेकिन दोस्तों 2.0 की एक खास बात और है कि इस फिल्म में रोबोट के रूप में हमें एम इजक्शन देखने को मिली जो रोबोट कम और एक आम लड़की जादा लग रही थी बहुत ही खूबसूरत जिसकी वज़य से आम लोगों ने उन्हें छेडना भी शुरू कर दिया क्योंकि वो कन्फ्यूज हो गए कि ये रोबोट है या इंसान लेकिन क्या आप जानते हैं कि असल जिंदगी में भी ऐसे ऐसे रोबोट है जिने देखकर आप आइडिया ही नहीं लगा सकते कि ये रोबोट है या इंसान आप सीरियसली कन्फ्यूज हो जाएंगे और वो इतने सुन्दर है कि अगर आप उनको एक बात देख लेंगे तो आपको कसम से प्यार हो जाएगा दरसल वग्यानिको ने एडवांस टेकनलोजी के माध्यम से ऐसे ऐसे रोबोट बनाए है जो आम लोगों की तरह ही बात कर सकते हैं तो शुरू करते हैं सबसे पहले जिस रोबोट की मैं बात करने वाली हूँ वो एक रोबोट गर्ल है जिसका नाम है Erika एरिका जापान की एक रोबोट गर्ल है जिसे जापान की युनिवर्सिटी के एक प्रोफेसर ने बराया है यह आम लोगों से बाते कर सकती है इनफेक्ट उनके फेसे को भी याद रख सकती है ताकि नेक्स टाइम जब आप इनसे मिलने जाए तो यह आपको पहचान ले जिसका नाम है Mark One दोस्तो Mark One को Hong Kong की एक कंपनी ने बनाया है और यह बेहदी खूबसूरत रोबोट गर्ल है इनफेक्ट इसकी स्किन को सिलिकोन के माध्यम से बनाया गया है जिससे की यह एक आम लड़की की तरह लगती है और Mark One के 70% बोड़ी पार्ट को 3D प्रिंटर की मदद से बनाया गया है यह आम लोगों से बाते कर सकती है और उनके साथ अपने विचार को भी साजा कर सकती है अगर आप इस रोबोर्ट गर्ल को कोई कॉम्प्लिमेंट देते हैं तो यह बदले में फेस एक्स्प्रेशन के साथ आपको रिप्लाई भी देती है जैसे की गुसा करना या फिर शर्माना या फिर नराज होना यह सब कुछ यह रोबोर्ट गर सकती है वहीं दोस्तों आपने एक बात पर गौर किया कि इस रोबोर्ट गर्ल की शकल किस से मिलती है दरसल इस रोबोर्ट गर्ल को हॉलिवुड की बहुत ही ब्यूटिफुल एक्ट्रस स्कारलेट जॉनसन की शकली दी गई है आगे बढ़ते हैं अब जिस रोबोर्ट की मैं बात करने वाली हूँ वो इतना शांदार रोबोर्ट है कि लोग इसे रोबोर्ट मानने से ही इनकार कर देते हैं जब इसे लोग देखते हैं तो कहते हैं यह एक इंसान है और सिफ रोबोर्ट बनने की एक्टिंग करता है रोबोर्ट गर्ल की मैं बात करने वाली हूँ, वो 21 सदी का एक बहुत बड़ा अविशकार है, इसे भी होंग कॉंग कॉंग की एक कंपनी ने बनाया है और ये अब तक की सबसे हाइस्ट आर्टिफीशल इंटेलिजेंस रोबोर्ट मानी जाती है, जी हाँ, ये रोबोर्ट इ इसलिए गया है कि ये आम लोगों के साथ बाते कर सके और उनके साथ काम भी कर सके, इनफेक्ट दुनिया भर में सोफिया के काफी जादा इंट्रव्यू भी लिये गए हैं, इनफेक्ट सोफिया की इंटेलिजेंसी को देखते हुए, साओधी अरब ने इनको नागरिकता भ इतने इन्टेलिजेंट है कि इन ही को इनस्पिरेशन बना कर फिल्म में बनाई जाती हैं, तो आपको इन सभी रोबोट में से कौन सा रोबोट सबसे ज़ादा अच्छा लगा, या कौन सी रोबोट गर्ल आपको ज़ादा अच्छी लगी मुझे कमेंट कर के जरूर बताये और रेड बेल आइकन को दबाना मत भूलियेगा ताकि जल्द से जल्द आपको हमारे चैनल की नई अपडेट्स मिलती रहें. और इस वीडियो को भी लाइक और शेयर जरूर कीजेगा और देखते रहे हमाना चैनल बॉलिग्राद स्टूडियोज. पर रहे थांस, आपको हमारे ठाकि बूलिग्राद स्टूड़ मुल्याल पकी जल्द आपको हमारे शुलियोजlection की बढ़ा हमारे तेosterизित हैनल कि वह खघूचन् से यादियो पर से बढ़को हमारे मठकों तेस्ज्स की टूलिएर खोगजोरा उल्स요.